जय हिंद साथियों, कक्षा 12 सरयू पाठ्यपुस्तक में हमारा अध्याय चल रहा था, अध्याय संख्या 8 राम की शक्ति पूजा, जिसका एक सत्र हम समाप्त कर चुके हैं। दूसरे सत्र में आपका पुनः स्वागत है। राम को अपने विजय का भरोसा नहीं रहा था, क्योंकि महाशक्ति है वो रावण के पक्ष में चली गई थी, इसलिए वो आशंकित थे, उन्हें भय सता रहा था कि कल के युद्ध में उनकी पराजय न हो जाए। तो जब उन्होंने अपने साथियों से इस बारे में विचार विमर्श किया तो जाम्बवान ने उन्हें शक्ति का उत्तर शक्ति से देने, आराधना का उत्तर आराधना से देने के लिए प्रेरित किया और उन्हें कहा कि आप भी इसी तरह से शक्ति की आराधना कीजिए और उसे अपने पक्ष में लाने के लिए आराधना कीजिए। जब तक आपको सिद्धि प्राप्त ना हो जाए तब तक आप युद्ध में भाग न लीजिए। विद्यार्थियों, यहाँ तक हमने पहले अध्ययन कर लिया था। इसी संदर्भ में जाम्बवान है वो सैन्य संचालन किस तरह से रहेगा, किस तरह से सेनाओं का नेतृत्व कौन-कौन करेगा, ये सब बात यहाँ पर की जा रही है। तो उसी बातचीत में जाम्बवान कहते हैं कि तब तक लक्ष्मण है वाहिनी के महानायक, मध्य भाग में अंगद, दक्षिण श्वेत सहायक, मैं भल्ल सैन्य है वाम पार्श्व में हनुमान नल नील छोटे कपिगण, उनके प्रधान सुग्रीव विभीषण अन्य यूथपति यथा समय आएंगे रक्षा हेतु जहाँ भी होगा भय। तो विद्यार्थियों, जाम्बवान है वो कहते हैं कि जब तक आप सिद्धि प्राप्त नहीं कर लेते तब तक इस महावाहिनी, इस विशाल सेना के नायक हैं वो लक्ष्मण जी रहेंगे। और मध्य भाग में अंगद के पुत्र वीर पुत्र माफ कीजिए, बाली के वीर पुत्र अंगद है वो इसके मध्य भाग में सेना का संचालन करेंगे, लक्ष्मण जी की सहायता करेंगे। और सेना के दक्षिण भाग में दक्षिण श्वेत सहायक जो सुग्रीव पुत्र है वो इसकी सहायता में या लक्ष्मण जी की सहायता में रहेंगे। और स्वयं के लिए कि मैं स्वयं है वो भल सैन्य, भालुओं की जो सेना है उसका नेतृत्व करूंगा, तो उसके नेतृत्व के लिए मैं स्वयं प्रस्तुत रहूंगा। वाम अर्थात उसके बाएं तरफ पार्श्व में बगल में हनुमान, नल, नील और छोटे कपि हैं वो उनका साथ देंगे और उनका जो नेतृत्व है वो हनुमान, नल और नील छोटे कपियों का, छोटे वानरों का को नेतृत्व प्रदान करेंगे। सुग्रीव, विभीषण और अन्य जो यूथपति हैं, दल नायक हैं, वो यथा समय तत्पर रहेंगे। जब भी आवश्यकता होगी, जहां भी रक्षा करने के लिए आना पड़ेगा, उस रक्षा के लिए जहां भय होगा, जहां आवश्यकता होगी, वहां वो प्रस्तुत रहेंगे। तो सुग्रीव और विभीषण और अन्य जो यूथपति जो शेष रह गए हैं उनको भी निश्चित स्थान पर बता दिया गया है, लगा दिया गया है कि कौन-कौन कहाँ रक्षार्थ रहेंगे। इस तरह से आने वाले दिनों में सैन्य संचालन की बात, जब तक भगवान राम को महाशक्ति की प्राप्ति नहीं हो जाती, जब तक वो आराधन में बैठे रहेंगे, तब तक की बात यहाँ की जा रही है कि तब तक इस तरह से सैन्य संचालन किया जाएगा। जाम्बवान ने राम को निराशा त्याग कर महाशक्ति की आराधना करने के लिए प्रेरित किया है। जाम्बवान की गंभीरता, विचारशीलता, सैन्य संचालन के ज्ञान तथा दृढ़ता का यहाँ पता चलता है। भाषा संस्कृत निष्ठ विषयानुकूल साहित्यिक खड़ी बोली है। वीर रस, ओज गुण तथा अनुप्रास अलंकार है। पहुंचते हैं विद्यार्थियों सातवें पद्यांश गद्यांश पर, माफ कीजिए पद्यांश पर। यह अंतिम जाप ध्यान में देखते हुए चरण युगल राम ने बढ़ाया कर लेने को नील कमल, कुछ न लगा हाथ हुआ सहसा स्थिर मन चंचल, ध्यान की भूमि से उतर खोल पलक विमल, देख देखा वहां रिक्त स्थान जहां पर था यह जाप का पूर्ण समय, आसन छोड़ना असिद्धि भर गए नैन द्वय, दिक जीवन जो पाता ही आया विरोध, दिक साधन जिसके लिए सदा ही किया शोध, जानकी हाय उद्धार प्रिय का न हो सका, वहां एक और मन रहा राम का जो न थका, जो नहीं जानता दैन्य नहीं जानता विनय, कर गया शेष यह मायावरण प्राप्त कर विजय। अब विद्यार्थियों, यह जो कहा गया था भगवान राम से कि वो शक्ति की आराधना करे, तो भगवान है शक्ति की आराधना करने लगे और शक्ति की आराधना करते करते वो उस आराधना का अंतिम समय भी आ गया, अंतिम जाप करने का समय आया। तो राम है वो ध्यान में लीन थे, जप कर रहे थे, अंतिम जाप उनका चल रहा था और ध्यान में उन्हें देवी के दोनों चरण, दोनों पद हैं वो दिखाई दिए। राम ने उन चरणों में अर्पित करने के लिए नील कमल अर्थात इंदीवर, नील कमल है, नीले रंग का जो कमल होता है उसे इंदीवर कहा जाता है, तो वो इंदीवर या नीला कमल उठाने के लिए अपना हाथ बढ़ाया, लेकिन उनके हाथ में कुछ भी नहीं लगा, कुछ न लगा हाथ। हुआ सहसा स्थिर मन चंचल, और जो स्थिर था मन भगवान राम का वो मन अब चंचल हो गया और उसमें व्याकुलता भर आई। ध्यान की भूमि से उतरे खोले पलक विमल, और ध्यान की भूमि में थे अर्थात ध्यान मग्न थे, तो ध्यान उनका टूट गया और उन्होंने अपने कोमल पलकें खोल ली। देखा वहां रिक्त स्थान जहां जप का पूर्ण समय, आसन छोड़ना असिद्धि भर गए नयन द्वय, कि वो स्थान जहां पर वो नील कमल रखा हुआ था वो खाली था और यह जप का को पूर्ण करने का समय था, अर्थात अपनी आराधना के, अपनी सिद्धि प्राप्ति के अंतिम समय में थे राम। लेकिन अगर इस समय वो आसन छोड़ करके कमल, नील कमल लेने जाते कि आसन छोड़ना असिद्धि, तो सिद्धि प्राप्त नहीं होती। आसन छोड़ना ठीक नहीं था।
इसलिए उनकी दो, दोनों आंखें हैं वो भर आई, आंसू उसमें भर आए और भगवान है वो अपने आप को, अपने जीवन को धिक्कारने लगे कि धिक जीवन जो पाता ही आया विरोध, कि धिक्कार है ऐसे जीवन पर जिसका सदा विरोध ही होता आया है। धिक साधन जिसके लिए सदा ही किया शोध, और ऐसे साधन जिनका सदा उसने शोध किया, सदा उनको ढूंढते ही फिरा है, उनको ढूंढने के लिए मारा मारा फिरता रहा है, ऐसे साधनों पर भी धिक्कार है। अब वो अपनी पत्नी सीता जी को याद करते हुए कहते हैं कि जानकी हाय उद्धार प्रिया का न हो सका, कि हे जानकी, हे प्रिय, तुम्हारा उद्धार मेरे द्वारा अब नहीं हो सकेगा। वह एक और मन रहा राम का जो न थका, कि राम का वह दूसरा मन था जो कभी थकता नहीं था। आज राम है वो अपने आप को थका हुआ महसूस करते हैं, वो ऐसा अनुभव करते हैं कि वो पूरी तरह से थक चुके हैं और वो अपनी पत्नी का उद्धार नहीं कर पाएंगे, उसे रावण से नहीं छुड़ा पाएंगे। जो नहीं जानता दैन्य नहीं जानता विनय, कि रावण का वो मन अलग था जो दीनता और विनय नहीं जानता, जो किसी के सामने झुकने वाला नहीं था, वो उनका मन अलग था। कर गया भेद वह मायावरण प्राप्त कर विजय, और जो रावण है वो भेद कर गया, अर्थात शक्ति को अपनी तरफ मिला करके वो मायावी विजय प्राप्त कर लेगा, उसकी जय हो जाएगी। देवी को समर्पित करने के लिए रखे गए नील कमलों में से एक माया को गायब कर गया, एक को माया ने गायब कर दिया। तो यह राम की परीक्षा का समय था। जो देवी ने स्वयं इस फूल को उठा लिया था, इसलिए राम को इस बात का पता नहीं था, क्योंकि वो राम की परीक्षा लेना चाहती थी। राम के मन की दृढ़ता, ऐदैन्य तथा अथक शक्ति का कवि ने वर्णन किया है। भाषा संस्कृत निष्ठ साहित्यिक खड़ी बोली है, शैली वर्णात्मक तथा प्रबंधात्मक है। बुद्धि के दुर्ग पहुंचा विद्युत हत चेतन, राम में जगी स्मृति हुए सजग पा भाव प्रमन। यह है उपाय कह उठे राम जो मंद्रित घन। कहती थी माता मुझको सदा राजीव नयन, दो नील कमल है शेष अभी यह पुरस्चरण पूरा करता हूँ देकर मात यह नयन। अब है राम जब अपने आप को धिक्कार रहे हैं तो उसी समय में उनके मस्तिष्क में एक विचार कौंधा, एक कोई बात उन्हें याद आई। इसी का संदर्भ देते हुए निराला जी लिखते हैं कि बुद्धि के दुर्ग में पहुंचा विद्युत गति हत चेतन, कि उनका जो विचार था वो विद्युत की गति से बुद्धि के दुर्ग में पहुंचा।
और राम है मानो स्मृति से जाग उठे हैं, जो खोए हुए थे, कहीं सोए हुए थे, उनके भाव वो जाग उठे। सजग पा भाव प्रमन, एक सुंदर भाव उनके मन में जागा और उनके मन में यह आया, यह है उपाय कि उनके पास यह एक उपाय है। कह उठे राम जो मद्रित घन, जिस तरह से मंद्रित गंभीर घन बादल उमड़ घुमड़ करते हैं, वैसे ही वो अपने मन में उमड़ घुमड़ करते हुए विचारों की उथल पुथल मचाते हुए राम है अपने आप से कह उठे कि मेरे पास यह एक उपाय है। कहती थी माता इसको सद, मुझको सदा राजीव नयन, कि मेरी माता मुझे हमेशा ही राजीव नयन कहती थी। राजीव अर्थात कमल के जैसे नेत्रों वाला मुझे कहती थी। तो मुझे जब माता राजीव नयन कहती थी और मैं राजीव नयन हूँ, राजीव के समान जिसके नयन हैं, कमल के समान जिसकी आंखें हैं, वैसा वो मुझे कहती थी। तो अभी भी दो आंखें, दो नील कमल मेरे पास है, अर्थात दो आंखें मेरे पास अभी भी है। अभी शेष है पुरस्चरण और अभी भी इस पूजा का अनुष्ठान का समय है वो शेष है, पूरा करता हूँ देकर मात एक नयन। हे माता, मैं तुझे अपना एक नयन, एक पुष्प अर्पित करना शेष है, तो मैं अपना एक नेत्र तुम्हें अर्पित कर देता हूँ। इस तरह से मैं अपना वचन या अपनी पूजा है वो पूरी कर दूंगा। राम के नेत्र कमल के समान है, वह अपना नेत्र देकर नील कमल के अभाव की पूर्ति करना चाहते हैं। सिद्धि प्राप्त करने के लिए राम का दृढ़ निश्चय व्यक्त हुआ है। अनुप्रास रूपक अलंकार है, वीर रस ओज गुण है, संस्कृत निष्ठ साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग हुआ है। नवा काव्यांश है, कह कर देखा तूणीर ब्रह्मशर रहा झलक, ले लिया हस्त लकलक करता महाफलक, ले अस्त्र वाम कर दक्षिण कर दक्षिण लोचन, ले अर्पित करने को उद्यत हो गए सुमन, जिक्षण बांध बंध गया भेदने को दुग दृढ़ निश्चय, कांपा ब्रह्मांड हुआ देवी का त्वरित उदय, साधु साधु साधक धीर धर्म धन धन्य राम, कह लिया भगवती ने राघव का हस्त थाम। तो ये सोचकर कि मैं राजीव नयन हूँ इसलिए मैं अपना एक नेत्र अर्पित कर देता हूँ, राम ने अपने तरकश की, तूणीर अर्थात तरकश जिसमें बाण रखे जाते हैं, उस चोगे की ओर देखा तो उसमें ब्रह्मसर अर्थात ब्रह्मास्त्र झलक रहा था। तो राम ने तुरंत ही उस ब्रह्मास्त्र को अपने हस्त अर्थात हाथ में ले लिया। वह लक लक कर रहा था, अर्थात उसके ऊपर मशाल की का प्रकाश गिरने से वह चमक रहा था। महाफलक तीक्ष्ण जो बाण था वह चमक रहा था। राम ने वह अस्त्र अपने वाम कर में बाएं हाथ में ले लिया और दक्षिण हाथ में अपना दक्षिण लोचन अर्थात दक्षिणे दाहिनी आंख है वो ले ली और अर्पित करने के लिए जो ही वो एक उस आंख रूपी सुमन को, आंख रूपी पुष्प को भेंट करने के लिए जो ही उद्यत हुए, तैयार हुए, जिस क्षण बंध गया भेदने को दुग दृढ़ निश्चय, और जिस समय उनके मन में उस आंख को भेदने का पक्का निश्चय हो गया, कांपा ब्रह्मांड, सारा ब्रह्मांड है वो कांपने लगा। देवी त्वरित उदय, और वहां त्वरित उसी समय बड़ी तेजी से देवी प्रकट हुई। साधु साधु साधक धीर, और उन्होंने कहा कि हे धर्म धन के धन्य, हे धर्म के धन्य या धर्म रूपी धन के धन्य राम, तुम बड़े महान साधु हो, बड़े महान साधक हो, तुम्हारी साधना का कोई तोड़ नहीं है। और ऐसा कहकर उन्होंने भगवती ने राघव का हस्त थाम लिया, अर्थात भगवान राम का हाथ है वो पकड़ लिया, उन्हें अपना नेत्र अर्पित नहीं करने दिया। वो केवल उनकी परीक्षा ले रही थी, जिस परीक्षा में भगवान राम है सफल हुए। विशेष है इसमें राम की दृढ़ता देखकर देवी दुर्गा तुरंत प्रकट हुई। राम का भगवती के प्रति समर्पण तथा देवी का उनके प्रति वात्सल्य का चित्रण हुआ है। भाषा विषानुकूल सरस और साहित्यिक खड़ी बोली हिंदी है। अनुप्रास, पुनरुक्ति, प्रकाश, श्लेष अलंकार और ओजगुण का प्रयोग हुआ है। दसवां और अंतिम काव्यांश है विद्यार्थियों। देखा राम ने सामने श्री दुर्गा भास्वर, वामपद असुर स्कंद पर, रहा दक्षिण हरि पर, ज्योतिर्मय रूप हस्त दस विविध अस्त्र सज्जित, मंदस्मित मुख लख हुई विश्व की श्री लज्जित है। दक्षिण में लक्ष्मी सरस्वती वाम भाग, दक्षिण गणेश कार्तिकी माए रणरंग राग, मस्तक पर शंकर पद पद्मों पर श्रद्धा भार, श्री राघव हुए प्रणत मंद स्वर वंदन कर। होगी जय होगी जय हे पुरुषोत्तम नवीन, महाशक्ति राम के वदन में हुई लीन। अब शक्ति वहां प्रकट हो गई है, महाशक्ति प्रकट हो गई है, देवी दुर्गा प्रकट हो गई है। और जब राम ने उन्हें देखा तो उनका एक दिव्य अलौकिक रूप उन्हें देखने को मिला। देखा राम ने सामने श्री दुर्गा भास्वर, तो राम ने देखा कि स्वयं देवी दुर्गा है वो वहां पर सामने ही उनके खड़ी हुई है। वाम पद असुर स्कंद पर, और उनका देवी दुर्गा का वाम पद बायां पैर है असुर के कंधे के ऊपर रखा हुआ है। रहा दक्षिण हरि पर, और दक्षिण जो है वो हाथ हरि के ऊपर, विष्णु के ऊपर रखा हुआ है। ज्योतिर्मय रूप, और उनका रूप है वो ज्योतिर्मय है, ज्योति उनके अंदर से एक अलौकिक प्रकाश निकल रहा है। उनका रूप बड़ा सुंदर है। रूप हस्त दश, और उनके दस हाथ दिखाई दे रहे हैं। उन दस हाथों में विभिन्न अस्त्र सुसज्जित हो रहे हैं। मंद विस्मित मुख लख हुई विश्व की श्री लज्जित, और उनके मुख के ऊपर मंद मंद मुस्कान दिखाई दे रही थी। स्मित मुस्कान, मंद धीमी मध्यम, लख हुई लख देखकर विश्व की श्री, विश्व की सारे विश्व की जो सुंदरता है वो भी लज्जित हो गई।
है दक्षिण में लक्ष्मी, जिनके दक्षिण भाग में लक्ष्मी और वाम भाग में सरस्वती विराजमान है, दिखाई दे रही हैं। और दक्षिण में गणेश जी और बाएं तरफ हैं वो कार्तिकेय दिखाई दे रहे हैं। वहां पर भगवान राम सुन रहे हैं कि युद्ध में बजने वाली राग उन्हें सुनाई दे रही हैं। मस्तक पर शंकर और उन्हें देवी दुर्गा के मस्तक पर शंकर हैं। पद पद्मों पर श्रद्धा भार, तो ऐसे उस रूप को देख करके पद पद्मों, पद रूपी पदम, पद रूपी कमल रूपी उन पैरों को देख करके भगवान राम है वो श्रद्धान्वित हो जाते हैं, श्रद्धा से भर जाते हैं। तो श्री राघव श्री राम है वे प्रणत, वो उनको प्रणत होकर नमस्कार करते हैं, झुककर उनका आशीर्वाद लेते हैं। मंद स्वर वंदन कर, मंद मंद स्वर में उनकी वंदना करते हैं, मंद स्वर वंदन, मंद मंद धीमे स्वर में उनकी वंदना करते हैं। तब देवी उन्हें आशीर्वाद देती है, होगी जय होगी जय, कि तुम्हारी ही जय होगी, हे पुरुषोत्तम, हे पुरुषों में उत्तम नवीन श्री राम तुम्हारी ही जय होगी। इतना कह करके महाशक्ति है वो राम के बदन में, राम के शरीर में लीन होगी, उनके शरीर में उन्होंने स्थान प्राप्त कर लिया। विशेष है, महाशक्ति दुर्गा के प्रकट होने पर राम को विजय का आशीर्वाद देने का वर्णन किया गया है। भगवती दुर्गा के स्वरूप का भव्य चित्रण किया गया है। ओज गुण है, अनुप्रास, यमक अलंकार है, सजीव ओजपूर्ण साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग हुआ है। तो विद्यार्थियों, ये था आज का हमारा अध्याय राम की शक्ति पूजा, जिसका हमने अध्ययन किया और इस सारी सप्रसंग व्याख्या, प्रश्नोत्तर इत्यादि की पीडीएफ आपको हमारी वेबसाइट के लिंक से प्राप्त हो जाएगी, जिसका लिंक यहाँ दिया गया है और डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक दिया गया है, वहाँ से आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। मिलते हैं अगली वीडियो डॉक्यूमेंट्री में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।